अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके लिए लाई हूँ Sandwich की रेसिपी, वो भी इतने आसान है, आप इसे रोज़ाना घर पे बना सकते हैं, बच्चों के Lunch box में दे सकते हैं, crispy और बहुत मज़ेदार। ये देख सकते हैं आप। ये देखिए, आपने रेसिपी पूरी देखनी है। इस तरह की क्रंची और अंदर से इतने मज़ेदार कैसे बनते हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक चम्मच तेल का लेंगे और इसमें प्याज डालेंगे। इसको हल्का सा फ्राई करना है, ब्राउन नहीं करना। और मिक्स सब्जियां डालेंगे जिसमें गाजर है, बीन्स हैं और आपके पास जो भी आप इसमें डालें। मशरूम डाल रही हूँ और बच्चे वैसे सब्जियां नहीं खाते, Sandwich में डाल के देंगे तो ज़रूर खाएंगे। एक चम्मच इसमें काली मिर्च पाउडर डालेंगे, पपरिका पाउडर डालेंगे एक चम्मच, ज़रूर डालिएगा, नमक डालेंगे और इसको इस तरह फ्राई करना है। इस तरह फ्राई करने से सब्जियों का जो मॉइस्चराइज़र होता है वो ख़त्म हो जाता है। इस तरह Sandwich crispy बनता है। आप इसी तरह बनाइएगा, इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आने वाला है। तो यहाँ पे ब्रेड के स्लाइस लेंगे और इस पे केचप लगाएंगे। आप मायोनीज़ भी लगा सकते हैं। जो सब्जियाँ हमने फ्राई की थी वो इसमें डालेंगे। ज़रा भर भर के इसमें डाल देना है। और यहाँ पे मेरे पास Sandwich चीज़ है, श्रेड की हुई है। आप चाहें तो इसमें मोज़रेला चीज़ भी डाल सकते हैं या आप Sandwich स्लाइस भी डाल सकते हैं और बगैर चीज़ के भी आप बना सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार Sandwich है ये। इस तरह दूसरे स्लाइस पे भी लगाएंगे और इस तरह इसको कवर करेंगे। ये देखें इस तरह। और फ्राई पैन में एक चम्मच मक्खन का डालेंगे और इस तरह इसको रखेंगे। इसको दम वाली आंच पे दो तीन मिनट इसी तरह रहने देना है। दो तीन मिनट के बाद इसको इस तरह पलटना है। ये देखें इस तरह ये crispy हो जाते हैं, क्योंकि सब्ज़ी हमने पहले फ्राई की थी तो उनका मॉइस्चराइज़र ख़त्म हो गया है, तो ये बाहर से crispy हो जाएंगे। ये देखें जो बगैर चीज़ के बनाया था हमने, बहुत मज़ेदार। आप इसे शाम की चाय में ले सकते हैं। और जो चीज़ के साथ है ये देख सकते हैं कितना crispy और बहुत ही मज़ेदार Sandwich है, आसानी से भी बन जाते हैं। रेसिपी पसंद आए तो चैनल को Subscribe ज़रूर करना। अल्लाह हाफिज़।